Protein, fibre, vitamins and iron जैसे मिनरल से भरपूर रागी, ज्वार, बाजरा ये ऐसे सुपर फूड्स हैं जो डायबिटीज़ के लेवल को कम करते हैं और जल्दी से हमें अपना वेट रिड्यूस करने में हमारी हेल्प करते हैं। चलिए आज बनाते हैं रागी ज्वार की mix roti. Hello everyone, welcome to our channel. Ragi jowar की मिक्स रोटी बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए एक बर्तन जिसमें हम डो बनाकर तैयार करेंगे। कोई भी बर्तन आप ले सकते हैं। फिर हम लेंगे एक बाउल ज्वार रागी का मिक्स आटा और आधा कप बेसन। इनको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद में हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच के जितनी कसूरी मेथी को अच्छे से हाथों से क्रश करने के बाद में। कसूरी मेथी हमारे वेट को कम करने के लिए हेल्प करती है और जितना भी इंग्रेडिएंट्स हम इन रोटियों में डाल रहे हैं मेटाबॉलिज्म को बढ़ाएंगे और हमारे वेट को कम करने में हमारी हेल्प करेंगे। थोड़ी सी अजवाइन हमने हाथों से क्रश करके डाल दी है। अब इसके बाद में हम मिलाएंगे आधा चम्मच के बराबर नमक और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़े से हर्ब्स, बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं हेल्थ के लिए। इसके बाद में हम इसमें डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर लगभग आधा चम्मच के बराबर। यहाँ पर आप चाहें तो weight loss करने के लिए खाली ज्वार और खाली रागी का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए अच्छे से अब हम इसको कर लेंगे मिक्स। बहुत अच्छे से सारे मसाले इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। फिर हम इसका बनाकर तैयार करेंगे एक डो। जैसा हम मीडियम रोटी बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह का हमें डो बनाकर तैयार कर लेना है। इस आटे को हमें साथ के साथ तैयार करके और साथ के साथ इसकी रोटियां बनानी है, इसको रखना नहीं है, नहीं तो फिर इसकी रोटियां बनने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। अगर हम सर्दियों में ये आटा बना रहे हैं तो हम गर्म पानी का यूज़ करेंगे, अगर गर्मियों में बना रहे हैं तो नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी ही हम इसमें यूज़ करेंगे। इसको अच्छे से कर लेना है मिक्स। इस आटे को बनाने के लिए हमें गेहूं के आटा जैसे हम बनाकर तैयार करते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा ही पानी यूज़ करना होता है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। दो से तीन मिनट बहुत अच्छे से हमें इसको गूँथ लेना है, जितने अच्छे से हम गूँथ कर इसको तैयार कर सकते हैं। थोड़ी देर के बाद ये थोड़ा चिकना हो जाएगा, बर्तन से बिल्कुल हटना शुरू हो जाएगा, चिपकेगा नहीं, तब मानो कि ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से गुथ चुका है। ये देखिए दो से तीन मिनट बहुत अच्छे से इसको गूँथने के बाद में ये बिल्कुल चिकना हो गया है। अब इसके बाद में हम तैयार करेंगे रोटी बनाने का प्रोसेस। अब हमें लेना है एक प्लेट में सूखा आटा और रोलिंग बोर्ड। इसके बाद में हमने लेनी है एक छोटी सी लोई, जैसे कि हम रोटी बनाते हैं उसी तरह की रोटी आप बड़ी छोटी अपने हिसाब से बना सकते हैं, जैसे भी आप खानी पसंद करते हैं। अब हमने इसको इस तरह से हाथों के बीच में रोल रोल करके एक पेड़ा बना लेना है और इसको हम डिप करेंगे सूखे आटे में। ये देखिए जैसे हम मक्के की रोटी बनाते हैं ना या फिर बाजरे की रोटी बनाते हैं, ये रोटी उसी तरह से बनती है। ये आटा थोड़ा सा ड्राई होता है और बहुत जल्दी से टूट जाता है। अब हम इसको डिप करेंगे सूखे आटे में और थोड़ा सा आटा हम स्प्रिंकल कर लेंगे बोर्ड के ऊपर भी, ताकि ये बोर्ड में नीचे चिपके नहीं। ये देखिए इस तरह से, और बहुत ही सॉफ्ट हैंड के साथ में हमें इसको इस तरह से गोल गोल घुमा लेना है। बहुत हल्के हाथ से हम इसको घुमाएंगे ताकि ये ज़्यादा प्रेशर से नीचे बोर्ड पर नहीं चिपके। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से हल्के हाथों से ये एक मीडियम साइज़ की रोटी बनकर तैयार हो चुकी है। अब जो तवा था वो हमने गरम कर लिया है मीडियम हीट पर। अब हम इस पर डाल देंगे ये रोटी। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट तरीके से रागी ज्वार के आटे की रोटी अच्छे से तवे पर जा चुकी है। इसके बाद में हम इसको कर देंगे टर्न। इस रोटी को बनाते हुए गैस के फ्लेम को हमें हाई टू मीडियम फ्लेम पर ही रखना है, क्योंकि इस रोटी को बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। दोनों तरफ से अच्छे से सेकने के बाद में आप चाहें तो इसको किसी कपड़े से पकड़कर तवे पर भी प्रेस कर करके अच्छे से सेक सकते हैं। आप चाहें तो डायरेक्ट गैस के फ्लेम पर भी इसको सेक सकते हैं, जैसे हम गेहूं की रोटी सेकते हैं बिल्कुल उसी तरह से। दूसरी रोटी भी हमने बिल्कुल इसी तरह से बना लेनी है। वेट लूज़ करने के लिए जब हम रागी ज्वार की ये मिक्स वाली रोटी खाते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा प्यास भी लगती है। तो ब्रेकफास्ट में हम एक रोटी ले सकते हैं। अगर आप ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं तो आप ब्रेकफास्ट में दो रोटी भी खा सकते हैं। सांभर के साथ, किसी भी सब्जी के साथ, दही के साथ या एक कप शुगरलेस चाय के साथ में भी आप इसको खा सकते हैं। किसी भी तरह की चटनी भी आप इसके साथ में ले सकते हैं। ये देखिए हमने चार रागी ज्वार की रोटियां बनाकर तैयार कर ली हैं। इसी तरह से बहुत ही आसान तरीके से आप भी इसको बनाकर अपना वेट जल्दी से लूज़ कर सकते हैं। ब्रेकफास्ट में इस तरह की रोटियां बनाइए और पूरा दिन एनर्जेटिक फील कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share, comment and subscribe करना मत भूलना।